नमस्कार आपके साथ मैं और ओहुद कुमार आफे नुजफोर नेशन पर बिहार के सिक्षा मंति डॉक्टर चंदर शेखर अपने बयानों की वज़े से अपने हर्कतों की वज़े से हमें साथ चड़चा में हैं बिहार में उनके तरफ से लिखी गए एक चिठी के बाद जो है आरजीडी और जद्यू आमने सामने हो गई है लगतार एक दूसरे के उपर हमले बोले जा रहे हैं और इन तमाम खबरों के बीच में अब केके पाठ्षक जो की आईए सधिकारी हैं सिक्षा बिभाग में कह सकते हैं कि जो सबसे बड़े अधिकारी है सिक्षा बिभाग के उनके उनसे पंगा लेना डॉक्टर चंदर शेखर को अब भारी पड़ गया है क्योंकि उनके पीए साहब जो है उनको सिक्षा बिभा और तब सामनी आई जब अचानक से बिहार के सिक्षा मंत्री डॉटर चंदर शेखर द्वारा पीत पत्र लिखे जाने की बाते सामनी आई उसमें तेके पाचक के ऊपर कई गंभीर आरूप लगाया गए कई तरह के सवाल खड़ी किये गए डॉटर चंदर शेखर आरजेडी क कोटे से मंत्री हैं यानि की तेजस्वी आदब की खास है बड़ी बात यह है कि डॉटर चंदर शेखर अपने बयानों की वज़े से हमेशा सुर्ख्यों में रहे हैं कभी रामचरित मानस को ले करके तो कभी किसी और मुद्दे को ले करके उनके विवादित बयानों की वज विकारी केके पाठ्षक के खिलाफ लिखे गए पीत्र पत्र के बाद अब डॉटर चंदर शेखर को आईयस से पंगा लेना जो है महंगा पड़ गया है क्योंकि उनके पीए की इंट्री को पूरतरेके से बैंड कर दिया गया है यानि कि जद्यू और आर्जीरी के बीच जो करारा जबाब मिला जिसके कलपना भी वो नहीं कर पाए होंगे मंत्री के पीए को सिच्छा विभाग में प्रवेश्व करने पर रोक लगा दी गई है साथ ही अपरोक्ष तोर पर सिच्छा मंत्री को भी हैसियत दिखा दी गई है विभाग के अपर मुखे सचीव केके पाठा को पीत पत्र लिखने वाले मंत्री के आप्त सचीव दोक्टर कृष्णा नंद यादव को करारा जवाब मिल गया है सिर्फ जवाब ही नहीं मिला है वलकि विभाग में घुसने पर भी रुक लगा दी गई है निदेशक प्रशासन शुबोध कुमार चौधरी की तर दिशा नुशार पिछली एक सब्ता में आपके द्वारा भाती- excelledkov के पीत पत्रों द्वारा विभागों और विभागी प्राधिकरियों को भीज गए समन्द में आपको आगाह किया गया था कि आप सचीव अता आपको नियमत है सरकारी अधिकारियों से सीधे प्तवचार नहीं करना चाहिए आपके द्वारा लगतार जारी अनरगल पीत पत्रों और अविवेक पूर्ण वातों से पता चलता है कि आपको माननीय मंत्री के प्रकोष्ट में अब कोई काम नहीं है आप व्यर्थ के पत्र लिकर के बिभाग के पतादिकारियों का समयनश्च कर रही हैं उलेकनी है कि आपक कार्याला में भौतिक रूप से प्रवेश्च नहीं कर सकते हैं विभाग को यह पता चला है कि आप विभाग पर मुकदमा कर चुके हैं जैसे करण आपके सेवा सामांजन का प्रस्ताव विभाग द्वारा काफी समय से लगतार खारिच किया जाता रहा है अता आप स्वैम एक माननी विभाग यह मंत्र के प्रकोष्ट में काम करने के लायक नहीं है इनी कारणों से सक्षम प्रदिकार को आपको होंटाने के लिए पत्र लिखा जा चुका है आपसे अंदरोध है कि आप स्वैम या आपके सनक्षिकों जिनकी कहने पर एक तथा कतित पीत पत्र और इसके बाद ही किसी प्रकां करका का पत्राचार करें ने से आपका और आपके से लिए मांसिक्ता एवाम अकर्मनिता जाहिर होती है। विभाग ये प्रादिकारियों के लिए संभब नहीं है क्यों आपके हर प्रकार के पत्रों का बार बार उत्तर देते रहें। सिक्षा मंतरी के पी अकुद्य के जवाब में आगे कहा गया है कि विभाग में ये भी निर्देश्ट निर्गत कर दिया गया है कि आपके द्वार लिखे गए पत्र पीत पत्र तुरन्त लोटा दिये जाएं। आपको पुनाहगा किया जाता है कि आप वेर्थ का पत्रचार ना करें और अपने नाम के आगे जो डॉक्टर लगाते हैं उसका सबूत दें कि क्या आप वाकई किसी उच्छन सहंस्थान में प्रध्यापक रह चुके हैं तो यह बाती जो हैं वो कही जा रही हैं के के पाठक ने की तरी के जो है जबाव भिजबा दिया है विहार के सिक्ष अर्गर शुरिबाब को अचरए और इसी पत्र की सामनी आने के बाद से बिहार का स्याशी पारा चड़ा हुआ है अर्गरी और जदिवा में सामने सांतिए हैं पैली जके आप इसा हुआ है उनको जो है विभाग से हटाने की मांग कर रहा है तो दूसरी तरफ जद्यू इस पूरे मामले परा जो है सिच्छा मंतरी की ही खचाई कर रहा है फिलाले इस वीडियो में इतना है पूस्ता